हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? क्लास ट्वेल्थ की अकाउंटेंसी की इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों के साथ अकाउंटिंग रेशियोज की रिवीजन करूँगा और साथ ही साथ आपकी प्रैक्टिस के लिए एक केस बेस्ड एमसीक्यू इसी चैप्टर पे डिस्कस भी करूँगा। चलिए बिना ज़्यादा वक्त गवाए मैं अपनी इस वीडियो लेक्चर को शुरू करता हूँ। बिफोर आई मूव ऑन, इस प्रकार की revision and case based questions की प्रैक्टिस की वीडियोस ऑलरेडी मैंने चैनल पे अपलोड कर रखी हैं, तो और भी वीडियोस अपलोडेड हैं, आप चेक कर सकते हैं। मैं पूरा प्लेलिस्ट आपके लिए आई बटन पे छोड़ दूँगा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, जो मैं रिवीजन वाला पार्ट होगा, ये वीडियो को एक प्रकार से आप दो हिस्सों में बांध के चलिएगा। जो रिवीजन वाला पार्ट होगा वो एज यूजुअल, अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोस देखी होगी तो आपको पता होगा, तो मैं, मैं अपने ऑडियो पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। बोलने का क्या मतलब है कि मैं रिवीजन के लिए चीज़ें बोलता रहूँगा, कॉन्सेप्ट्स बोलता रहूँगा, आपको आँखों से इसको देखना ज़रूरी नहीं है। आप आँख बंद करके ईयरफोन्स कान में लगा के आराम से सुन भी सकते हैं अगर आपका पढ़ने का मन ना कर रहा हो सपोज, ठीक है। तो रिवीजन वाला पार्ट अकॉर्डिंगली होगा, हाँ, लेकिन केस बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपको स्क्रीन को देखना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी बात, ये भी मैं पुरानी वीडियोस में बोल चुका हूँ, जब मैं जो भी रिवाइज करा रहा हूँ, जैसे अगर मैं अकाउंटिंग रेशियोज की बात करूँ तो हम यहाँ पे फॉर्मूलाज भी रिवाइज करेंगे, तो जैसे जैसे फॉर्मूलाज मैं बोलूँगा आप लोग भी अपने मुँह से बोलते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि इससे आपका एक तो कॉन्फिडेंस बहुत अच्छे से बढ़ता जाएगा। चलिए, तो इस टिप को फॉलो करते हुए आप देख सकते हैं और अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से आप वीडियो की स्पीड बढ़ा के भी देख सकते हैं for making this video time effective for you. चलिए देन फटाफट से हम पहले इस पूरी चैप्टर की रिवीजन कर लेते हैं। तो अकाउंटिंग रेशियो एक formula based more और लेस चैप्टर है आपका, ठीक है। तो इस चैप्टर समरी की हेल्प से मैं अपनी चर्चा को शुरू करता हूं। तो सबसे पहली बात मैं बोलूं, अकाउंटिंग रेशियो का मतलब क्या होता है। तो रेशियो एक बेसिकली मैथमेटिकल टर्म होती है, है ना, आपने बचपन में रेशियोज पढ़े हुए हैं। रेशियोज क्या करता है, बेसिकली किसी दो चीज के बीच में या किसी दो आइटम के बीच में रिलेशनशिप एक्सप्लेन करता है या कुछ रिलेशनशिप दिखाता है। तो जब मैं अकाउंटिंग रेशियोज की बात करता हूं तो ये अकाउंटिंग रेशियोज बेसिकली आपके दो फाइनेंशियल आइटम्स के बीच में रिलेशनशिप बताता है जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आ रही होती है। तो it is a mathematical expression of relationship between two related and interdependent items और group of items shown in financial statements, ठीक है। तो ये होता है आपका अकाउंटिंग रेशियोज का मीनिंग।
चलिए दूसरी बात आती है रेशियो एनालिसिस। अकाउंटिंग रेशियो का मीनिंग हो गया। अब रेशियो एनालिसिस क्या होता है? रेशियो एनालिसिस एक पहली बात फाइनेंशियल एनालिसिस का टूल होता है, फाइनेंशियल एनालिसिस का टूल होता है। अब ये वर्टिकल एनालिसिस का टूल है या हॉरिजॉन्टल एनालिसिस का टूल है, ये आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना जरूर, ठीक है, जरूर से मुझे बताना कि ये कौन से टाइप का एनालिसिस, एनालिटिकल टूल है। एनीवे, तो रेशियो एनालिसिस क्या होता है? ये पूरा प्रोसेस होता है जिसमें हम तरह तरह के रेशियोज कंप्यूट करते हैं, ठीक है। रेशियोज क्यों कंप्यूट करते हैं? अगेन जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया, to determine the relationship of related और इंटरडिपेंडेंट आइटम्स और ग्रुप ऑफ आइटम्स, ठीक है। तो रिलेशनशिप को आइडेंटिफाई करना, कंप्यूट करना, डिटरमाइन करना, इनको प्रेजेंट करना, ठीक है। सिर्फ यहाँ तक नहीं, इस पे, इसके बेसिस पे, इस एनालिसिस के बेसिस में कुछ कंक्लूजन भी निकालना, कुछ कंक्लूजन निकालना, ठीक है। रेशियोज को स्टडी करना, रेशियोज को एनालाइज करना, ये पूरा रेशियो एनालिसिस का पार्ट होता है, ठीक है। It is the process of computing, determining and presenting the relationship of related और इंटरडिपेंडेंट आइटम्स और group of items in the financial statements. It is an important technique of financial analysis. और ये किस तरह का टूल है, हॉरिजॉन्टल एनालिसिस है या वर्टिकल एनालिसिस है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। नेक्स्ट है थ्योरेटिकल पॉइंट, ऑब्जेक्टिव क्या क्या होता है रेशियो एनालिसिस के, तो फटाफट देख लेते हैं। To assess the earning capacity and financial soundness and operational efficiency of an enterprise, एक ये ऑब्जेक्टिव हो गया। दूसरा है to simplify the accounting information, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट, स्टेटमेंट्स में बहुत मोटी-मोटी अमाउंट की, अ, फिगर्स आती हैं कई बार, ठीक है, तो उन सारी चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए भी अकाउंटिंग रेशियोज की कैलकुलेशन होती है। थर्ड है बहुत important feature, to help in comparative analysis, तो कंपैरिजन करने में भी हेल्प करता है रेशियो एनालिसिस। अगला है सिमिलर सी बात है, यूजेस क्या है रेशियो एनालिसिस की, तो सिंपल है, एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, फिर assessing the profitability of business, फिर असेसिंग द लिक्विडिटी या short term solvency of the business, liquidity या short term solvency of the business. Liquidity की जब मैं बात करता हूँ तो लिक्विडिटी का क्या मतलब होता है? लिक्विडिटी बेसिकली बताता है कोई भी एसेट आपका कितना इजीली कैश में कन्वर्टेबल है। और सॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है? डेट को रीपे करने की एक जो कैपेसिटी होती है, एबिलिटी होती है, वो होता है सॉल्वेंसी। तो assess, uh, assessing the liquidity और short term solvency of the business, वैसी assessing, uh, assessing in the long term solvency of the business. Short term solvency भी, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी हम शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज के लिए बात करते हैं और लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी हम लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज के लिए बात करते हैं। फिफ्थ हो गया assess the operating efficiency of the business, ठीक है। फिर है इंट्रा फर्म या इंटर फर्म कंपैरिजन के लिए, ओके।
फिर locating the weak areas of business, कहां कहां बिजनेस हमारा कमजोर पड़ रहा है वो आइडेंटिफाई करने के लिए भी रेशियो एनालिसिस की जाती है। अच्छा, क्या सिर्फ बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स होते हैं रेशियो एनालिसिस के, कुछ लिमिटेशंस नहीं होती? बिल्कुल होती है। जब हम फाइनेंशियल एनालिसिस पढ़ते हैं तो हम वहां पे भी फाइनेंशियल एनालिसिस की लिमिटेशंस पढ़ते हैं। इवन जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करते हैं वहां पे भी हम लिमिटेशंस की बात करते हैं। तो जब हम रेशियो एनालिसिस भी बोलेंगे तो डेफिनेट सी बात है कुछ ना कुछ लिमिटेशंस यहाँ पे भी होंगे। पहली लिमिटेशन क्या है कि रेशियो एनालिसिस में क्वालिटेटिव फैक्टर्स आपके इग्नोर हो जाते हैं, qualitative factors are ignored. Second है कोई lack of standard ratio. Standard ratio मतलब एक बेंचमार्क, जनरली एक बेंचमार्क आपके पास नहीं होता जिसके अगेंस्ट आप कंपैरिजन कर पाओ। तो रेशियो एनालिसिस में एक स्टैंडर्ड या बेंचमार्क रेशियो की कमी होती है। थर्ड है फॉल्स रिजल्ट्स, इफ, uh, uh, अगर इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन हो तो हमने क्या बोला, हम रेशियो एनालिसिस, uh, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो इंटररिलेटेड, इंटर रिलेटेड आइटम्स होती हैं उनकी, uh, रिलेशनशिप डिटरमाइन करते हैं, या बेसिकली हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की फिगर्स या इंफॉर्मेशन लेके रेशियो एनालिसिस करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की करेक्टनेस की प्रॉब्लम है या कुछ गलत इंफॉर्मेशन आ रही है तो नेचुरल सी बात है आपकी रिलेशन, आपकी रेशियो एनालिसिस भी फ्लॉप हो जाएगी, पिट जाएगी। तो ये हो गया आपका फॉल्स रिजल्ट्स। अच्छा, फोर्थ है आपका मे नॉट बी कंपेरेबल, हमेशा कंपेरेबल नहीं हो सकता क्योंकि हर अलग-अलग कंपनी, अलग-अलग बिजनेसेस कुछ अलग-अलग अकाउंटिंग पॉलिसीज या प्रैक्टिसेस फॉलो कर सकती है, जिसकी वजह से कंपेरेबिलिटी आपकी अफेक्ट हो जाती है। ये सारी थी आपकी मोटी-मोटी थ्योरेटिकल बातें। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंटिंग रेशियोज, क्या-क्या अकाउंटिंग रेशियोज को क्ला-, की क्लासिफिकेशन होती है, यहां से हमारा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट शुरू हो जाता है। तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें चार क्लासिफिकेशन पढ़नी है। पहली है लिक्विडिटी रेशियोज, फिर है सॉल्वेंसी रेशियोज, फिर है एक्टिविटी रेशियोज एंड लास्ट है आपका प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज, ठीक है। तो हम एक एक करके आगे इनको डिस्कस करना शुरू करते हैं। तो ये है आपकी एक समरी टेबल जिसमें हम सारी रेशियोज की डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिक्विडिटी रेशियोज की। तो लिक्विडिटी रेशियोज बेसिकली आपकी शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी, अ, डिनोट करती है, दिखाती है। तो liquidity ratios basically short term solvency, uh, determine करने के लिए कैलकुलेट की जाती है। तो इसमें आपको दो मेजर रेशियोज पढ़ने होते हैं, एक है करंट रेशियो, एक है लिक्विड रेशियो। तो करंट रेशियो क्या होता है? करंट रेशियो शो करता है short term financial soundness of the business, क्योंकि शॉर्ट टर्म की हम बात कर रहे हैं तो short term financial soundness of the business दिखाता है, ठीक है। हायर रेशियो का मतलब होता है कि बेटर कैपेसिटी है हमारे बिजनेस की to meet its current obligation. Current obligation का मतलब हो गया short term obligation, short term obligation.
और आप एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि करंट आइडल करंट रेशियो क्या होती है। मैं थोड़ा सा इसको जूम इन कर देता हूं। आइडल करंट रेशियो आपको याद रखनी है। आइडल करंट रेशियो होती है two is to one, two is to one. तो ये आपके एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। करंट रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला तो मेन है इसमें, तो फॉर्मूला आपके लिए क्या लर्न करना है, current assets upon current liabilities, ये होता है आपका फॉर्मूला। ठीक है, नेक्स्ट एक्सप्रेशन कैसे होती है रेशियो की, करंट रेशियो की, इसको हम प्योर रेशियो फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। प्योर रेशियो का मतलब क्या हो गया, three is to one, one point two five is to one, three point five is to one, इस प्रकार से इसको एक्सप्रेस किया जाता है। अच्छा, करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज में क्या क्या आता है आपको मोटा मोटा तो पता ही है, एक बार देख लेते हैं, यहां आपको इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो करंट एसेट्स में बेसिकली आपके जो भी करंट, अ, एसेट्स के अंदर के हेड के अंदर जो जो चीजें आ रही होती है सारी आपको लेनी होती है। जैसे करंट इन्वेस्टमेंट्स हो गई, इन्वेंट्रीज हो गई, पर ध्यान रखना इन्वेंट्रीज में करंट रेशियो की कैलकुलेशन के लिए हम stores and spares and loose tools को इंक्लूड नहीं करते। इसके अलावा ट्रेड रिसीवेबल्स लेने होते हैं, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स लेने होते हैं, short term loans and advances लेने होते हैं, other current assets, short term investments, एक प्रकार से करंट इन्वेस्टमेंट्स ही हो गया। तो ये सारी आपकी आ जाती है करंट एसेट्स के अंदर। करंट लाइबिलिटीज के अंदर क्या आती है, शॉर्ट टर्म बोरिंग्स हो गई, ट्रेड पेबल्स हो गए, या अदर करंट लाइबिलिटीज हो गई, शॉर्ट टर्म प्रोविजन हो गई, ये सारी चीजें आपकी करंट लाइबिलिटीज के अंदर आती है। ठीक है, अगला रेशियो है हमारा लिक्विड रेशियो। लिक्विड रेशियो के कई प्रकार के नाम है, liquid ratio, acid test ratio, quick ratio, सारी एक ही रेशियो है। तो ये तीनों नाम आपको लर्न होनी चाहिए, liquid ratio, acid test ratio, quick ratio. Liquid ratio generally एक बेटर रेशियो माना जाता है as compare to current ratio. It is a stringent measure of liquidity. Stringent का मतलब हो गया स्ट्रिक्ट होता है। ठीक है, ये <coughs> चलो पढ़ लेते हैं। It is based on those current assets which are highly liquid, that is can be converted into cash and cash equivalents quickly. नाम ही से आ रहा है क्विक रेशियो, यानी हम लिक्विड एसेट्स को लेके चलते हैं, यानी उन एसेट्स को हम लेते हैं बेसिकली लिक्विड रेशियो में जो बहुत इजीली कैश में कन्वर्ट हो सकती हैं। यहां पे भी एक आइडल रेशियो की बात होती है। क्विक रेशियो की आइडल रेशियो क्या होती है, वन इज टू वन। ठीक है, तो ये आइडल रेशियो आपको क्विक रेशियो और करंट रेशियो की पता होनी चाहिए। करंट रेशियो की आइडल रेशियो होती है two is to one and quick ratio की होती है वन इज टू वन। और एक और पॉइंट है, हायर हो आपका जितना भी ज्यादा होगा क्विक रेशियो उतनी आपकी बेटर होगी शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पोजीशन, आपकी उतनी बेटर एबिलिटी होगी to meet your short term debts. ठीक है, लिक्विड रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, लिक्विड एसेट्स या quick assets divided by current liabilities. और लिक्विड एसेट्स या क्विक एसेट्स कैसे कैलकुलेट होते हैं वो मैं बता दे, डिस्कस कर लेते हैं फटाफट से।
मिनट देना, चलो तो क्विक एसेट्स फॉर्मूला को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है current assets minus inventories minus prepaid expenses, ठीक है। तो जनरली हम लोग मानते हैं कि इन्वेंट्रीज और प्रीपेड एक्सपेंसेस लिक्विड एसेट्स नहीं होते, ठीक है, क्योंकि इजीली कैश में कन्वर्ट नहीं हो सकते या तो हो ही नहीं सकते, ठीक है। तो क्विक एसेट्स का फॉर्मूला हो गया current assets minus inventories minus prepaid expenses, और करंट लाइबिलिटीज तो आपको पता ही है, सेम जो ऊपर आपने डिस्कस किया या पढ़ा वही मतलब होता है करंट लाइबिलिटीज का। ये भी प्योर रेशियो में एक्सप्रेस होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो अगेन ये भी three is to one, two is to one, one point five is to one इस प्रकार से एक्सप्रेस किया जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं solvency ratio. Solvency ratio basically आपकी लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी बताता है या लॉन्ग टर्म डेट्स की पे करने की, रीपे करने की कैपेबिलिटी निकालने में या डिटरमाइन करने में हेल्प करते हैं। तो सॉल्वेंसी रेशियो में सबसे इंपॉर्टेंट रेशियो जो आपको आता है वो है डेट टू इक्विटी रेशियो। तो ये रेशियो क्या होता है? It assesses the long term financial position and soundness of enterprise. Lower the debt to equity ratio, higher the degree of protection enjoyed by the lenders. Lenders यहां पे मतलब हो गया लॉन्ग टर्म लेंडर्स, ये जनरली देखते हैं लॉन्ग टर्म लेंडर, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है? Debt upon equity, debt to equity, इससे पता लगता है डेट अपॉन इक्विटी। इक्विटी का मतलब होता है शेयर होल्डर्स फंड और डेट का मतलब होता है long term debt, long term debt, ठीक है। ये भी प्योर रेशियो में होता है डिनोट, जैसे two is to one, one is to one, इस प्रकार से। डेट, मैंने जैसे कि बोला डेट हम बोलते हैं लॉन्ग टर्म डेट्स की बात करते हैं, तो इसमें क्या क्या आ जाती है? लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, आपके लिए जो रेलिवेंट है वो याद रखने के लिए वो है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स या and plus long term provisions, ठीक है। या डेट की बेसिकली मतलब हो रही है नॉन करंट लाइबिलिटी की बात हो रही है, तो long term borrowings plus long term provisions. और share holders fund, share holders fund में बेसिकली क्या क्या आते हैं आपके? Share capital and reserves and surplus. ध्यान रखना शेयर कैपिटल में दोनों आ जाती हैं, equity share capital and preference share capital, ठीक है। शेयर होल्डर्स फंड्स पे और कैपिटल एम्प्लॉयड पे मैंने डिटेल पे डिस्कशन किया है, जो कि ऑलरेडी वीडियो, जिसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है। तो share holders fund and capital employed की फॉर्मूले के ऊपर मैंने डिटेल चर्चा की है, uh, वो आप चेक कर सकते हैं। मैं वीडियो की लिंक आई बटन पे छोड़ दूंगा तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। शेयर होल्डर्स फंड निकालने का और भी तरीके होते हैं, तो वो उस, उस वीडियो में मैंने ऑलरेडी सब कुछ डिस्कस कर रखा है, जल्दी जल्दी पढ़ लेता हूं। नॉन करंट एसेट्स प्लस आपका हो गया वर्किंग कैपिटल और minus non current liability, non current assets plus working capital minus non current liabilities, ठीक है। और वर्किंग कैपिटल क्या होता है? Current assets minus current liabilities, इसको हम बोलते हैं वर्किंग कैपिटल।
नेक्स्ट आपका सॉल्वेंसी रेशियो में आता है total asset to debt ratio. ये क्या, ये, ये रेशियो क्या दिखाता है? It measures the safety margin available to lenders of long term debts. Obviously जब सॉल्वेंसी हम इस रेशियो में मोस्टली लॉन्ग टर्म लेंडर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, तो it measures the safety margin available to long, uh, lenders of long term debts. It measures the extent to which debt is being covered by asset. हमारे लॉन्ग टर्म डेट्स किस हद तक हमारे टोटल एसेट से कवर होते हैं, किस हद तक, ये दिखाता है total asset to debt ratio. Formula क्या है? फॉर्मूला होता है आपका टोटल एसेट्स अपॉन डेट, और यहाँ पे अगेन हम लॉन्ग टर्म डेट्स या फिर नॉन करंट लायबिलिटी की बात करते हैं। ठीक है, तो सेम मीनिंग जो लॉन्ग टर्म डेट्स के ऊपर देखा हमने, long term borrowings plus, uh, long term borrowings plus long term provisions, वही आपका यहाँ पे आता है। एंड टोटल एसेट्स क्या होते हैं? नॉन करंट एसेट्स प्लस आपके करंट एसेट्स। मोटा मोटा आपका हो गया non current asset plus current asset, ये हो गए आपके टोटल एसेट्स, और फॉर्मूला बन जाता है total assets upon long term debts. चलिए थर्ड सॉल्वेंसी रेशियो आ, आ, आता है आपका प्रोप्राइटरी रेशियो। तो प्रोप्राइटरी रेशियो क्या होता है? अच्छा, सेकेंडली एक और बात, total asset to debt ratio ये भी प्योर रेशियो में डिनोट किया जाता है, एक्सप्रेस किया जाता है। चलिए अच्छा, प्रोप्राइटरी रेशियो पे वापस आते हैं। It shows the extent to which total assets have been financed by the proprietor. Proprietor का मतलब बेसिकली यहाँ पे हो गया शेयर होल्डर्स। शेयर होल्डर्स, हाँ, जितना रेशियो ज्यादा होगा उतनी सेफ्टी मार्जिन होती है आपकी लेंडर्स एंड क्रेडिटर्स की। ठीक है, तो ये रेशियो बेसिकली क्या दिखाता है? आपके टोटल एसेट्स का कितना हिस्सा शेयर होल्डर्स के पैसों से फाइनेंस्ड है, ये दिखाता है प्रोप्राइटरी रेशियो। तो मीनिंग क्लियर होना चाहिए। और फॉर्मूला क्या बनता है इसका? Share holders fund, share holders fund divided by total assets, share holders fund divided by total assets. और जो इसकी एक्सप्रेशन होती है वो या तो प्योर रेशियो से भी हो सकती है या परसेंटेज से भी हो सकती है। अगर आपको ये रेशियो परसेंटेज पे, अ, एक्सप्रेस करना है तो इस फॉर्मूले को मल्टीप्लाई कर देना होगा आपको 100 से। ठीक है, तो एमसीक्यू की अगर मैं बात करूं तो आपके एमसीक्यू में जैसे ऑप्शन होंगे, अगर वो प्योर रेशियो के ऑप्शन है तो आप अकॉर्डिंगली कैलकुलेट कर लेना, अगर परसेंटेज के ऑप्शन है तो आप अकॉर्डिंगली कैलकुलेट कर लेना। शेयर होल्डर्स फंड क्या होते हैं डिस्कस्ड है, share capital plus reserve and surplus. Total assets भी डिस्कस्ड है, current assets plus non current assets, simple. Last, uh, solvency ratio आता है आपका interest coverage ratio. Interest coverage ratio shows how many times the interest charges are covered by the profits available to pay interest. यानी आपके प्रॉफिट जितने भी हैं वो कितनी बारी आपके इंटरेस्ट की पेमेंट करने में, अ, कितनी बारी वो इंटरेस्ट की पेमेंट कर सकते हैं, ये दिखाता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो।
Higher the ratio more security to the lenders in respect of payment of interest regularly. और जहाँ पे हम यहाँ पे जो इंटरेस्ट की बात करते हैं वो हम ऑन लॉन्ग टर्म डेट्स की बात कर रहे हैं, interest on long term debts, जैसे लॉन्ग टर्म लोन्स हो गए या डिबेंचर्स हो गए, ठीक है। तो it shows how many times या profit can cover the interest charges. Formula याद रखना है आपको, फॉर्मूला याद रखना है, profit before interest and tax divided by interest on long term debts, ठीक है। तुम यहाँ पे interest on long term debts की बात करते हैं। अच्छा, इसकी एक्सप्रेशन कैसे होती है, एक मिनट देना। तो इसकी एक्सप्रेशन होती है इन टाइम्स, ठीक है। तो ध्यान रखना, जब सॉल्वेंसी रेशियो के एक्सप्रेशन की बात आती है तो चार में से तीन रेशियो ऐसे हैं जो या पीओ, पीओ रेशियो में, अ, एक्सप्रेस किए जाते हैं, और आपका प्रोप्राइटरी रेशियो परसेंटेज में भी एक्सप्रेस किया जाता है। लेकिन एक रेशियो है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, जो कि टाइम्स में, नंबर ऑफ टाइम्स में एक्सप्रेस किया जाता है। दूसरी बात, आपको ये रेशियो कैलकुलेट करने के लिए profit before interest and tax चाहिए होता है। बट सपोज अगर आपको profit before interest and tax नहीं दिया हुआ, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ है, तो उसके लिए तो आपको profit before interest and tax में आने के लिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में टैक्स और इंटरेस्ट को ऐड करना पड़ेगा और आप आ जाओगे profit before interest and tax पे, ठीक है। चलो, तो ये हो गई हमारी, अ, सॉल्वेंसी रेशियो कवर हो गया। थर्ड टाइप ऑफ जो क्लासिफिकेशन ऑफ रेशियो होता है वो उस पर आते हैं एक्टिविटी रेशियोज या टर्नओवर रेशियोज। इसमें आपको मोटे-मोटे चार रेशियोज पढ़ने हैं। तो पहला रेशियो आता है आपका इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो। पहले मीनिंग पढ़ लेते हैं। It measures how fast inventory is moving and generating sales. कितनी बारी या कितनी तेजी से आपकी जो इन्वेंट्री है वो बिक के, अ, कैश में कन्वर्ट हो जाती है, ये बेसिकली दिखाया जाता है। नॉट एग्जैक्टली कैश में कन्वर्ट होना, बेसिकली है आपकी इन्वेंट्री पड़े पड़े सड़ती तो नहीं है, जल्दी जल्दी इन्वेंट्री आपकी मूव होनी चाहिए, बिकनी चाहिए। तो यही चीज डि-, अ, अ, डिटरमाइन करने में हेल्प करता है inventory turnover ratio. Higher the ratio, more efficient management of inventory. जितना ज्यादा रेशियो होगा उतनी, इसका मतलब है ज्यादा रेशियो का मतलब होता है ज्यादा तेजी से आपका ऐसे, अ, जो इन्वेंट्री वो बिक रही है और वो बेटर इन्वेंट्री मैनेजमेंट डिनोट करता है। फॉर्मूला, मेन तो फॉर्मूला है, तो फॉर्मूला रिवाइज कर लेते हैं। Cost of revenue from operations divided by average inventory. Cost of revenue from operations क्या होता है? बेसिकली इट मींस सीओजीएस। अब सीओजीएस की कैलकुलेशन हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो पे देखेंगे, आगे देखते हैं, बट फॉर्मूला आपका बन जाता है cost of revenue from operations या फिर cost of goods sold divided by average inventory. चलिए, ये भी एक्सप्रेस किया जाता है इन नंबर ऑफ टाइम्स। और एवरेज इन्वेंट्री निकालने का simple formula, opening inventory plus closing inventory divided by 2। Cost of goods sold कैसे निकलता है ये अभी आगे थोड़ी देर में डिस्कस कर लेंगे, रिकॉल कर लेंगे। अभी हम सेकंड रेशियो पे आते हैं, trade receivables turnover ratio. This shows efficiency in the collection of amount due from trade receivables. Higher the ratio, better it is since it indicates the debts are being collected more quickly. कितनी तेजी से आपके ट्रेड रिसीवेबल्स को आप कैश में रियलाइज कर रहे हो, ये दिखाता है ट्रेड रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। इसका फॉर्मूला क्या बनता है? Credit revenue from operations. In other words ये क्या हुआ? Net credit sales. Net credit sales, net credit sales का मतलब क्या हुआ? Gross credit sales minus sales return, इसको बोलते हैं नेट क्रेडिट सेल्स। तो credit revenue from operations divided by average trade receivables, ये भी एक्सप्रेस किया जाता है इन नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है। अच्छा, जब हम ट्रेड रिसीवेबल्स टर्म, टर्म बोलते हैं तो याद रखना है आपको, it means debtors plus bills receivable, ठीक है। तो जब मैं एवरेज ट्रेड रिसीवेबल निकालना चाहता हूं तो कैसे निकालूँगा? Opening debtors plus bills receivable plus closing debtors and closing bills receivable divided by 2। यही आपका फॉर्मूला बन जाता है। इन सिंपल वर्ड्स ये फॉर्मूला हो गया, opening trade receivables plus closing trade receivables divided by 2, ये बन जाता है आपका फॉर्मूला। चलिए थर्ड रेशियो पढ़ते हैं, ट्रेड पेबल्स टर्नओवर रेशियो। यहां पे हम ट्रेड पेबल्स की बात करते हैं, तो ये कहता है it shows the number of times the creditors are turned over in relation to purchases. A high, high, uh, a high turnover ratio, uh, or shorter payment period shows the availability of less credit और अर्ली पेमेंट्स। इन सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो ये दिखाता है कि हम कितनी बारी अपनी ट्रेड पेबल्स को पे कर रहे हैं या उनकी लाइबिलिटी को सेटल कर रहे हैं, ये दिखाता है ट्रेड पेबल्स टर्नओवर रेशियो, ठीक है। बेसिकली ट्रेड रिसीवेबल्स का बिल्कुल, अ, ट्रेड रिसीवेबल्स, अ, टर्नओवर रेशियो का बिल्कुल उल्टा हो गया, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या बन जाता है? Net credit purchases divided by average trade payables. Net credit purchase का क्या मतलब हो गया? Gross credit purchase minus purchase return. ये भी नंबर ऑफ टाइम्स में डिनोट करता है, किया जाता है या एक्सप्रेस किया जाता है। अच्छा, ट्रेड पेबल्स का क्या मतलब होता है? क्रेडिटर्स प्लस बिल्स रिसीवेबल। तो जब मैं एवरेज ट्रेड पेबल्स निकालना चाहता हूं तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा? Opening creditors plus opening bills receivable plus closing creditors and plus closing bills payable divided by 2, या इन सिंपल वर्ड्स में बोल सकता हूं opening trade payables plus closing trade payables divided by.
अच्छा, एक चीज इस टेबल में नहीं दे रखी लेकिन जो पढ़ाई जाती है आपको, जब मैं ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो पढ़ता हूँ, ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो पढ़ता हूँ, तो इसमें एक और रेशियो हम लोग पढ़ते हैं, वो होता है, या एक और टर्म हम कैलकुलेट करते हैं, वो होता है डेट कलेक्शन पीरियड, या इसको एवरेज कलेक्शन पीरियड भी बोलते हैं। ठीक है, ये बेसिकली दिखाता है कि हमारे, हमको ऑन एन एवरेज अपने डेट्स को या डेटर्स को रियलाइज करने में या ट्रेड रिसीवेबल्स को रियलाइज करने में कितना टाइम लगता है। तो इसका फॉर्मूला बनता है 365 डेज या फिर 12 months divided by trade receivable turnover ratio. अगर हमें डेज में कैलकुलेशन करनी है तो हमें न्यूमरेटर में 365 डेज लेना पड़ेगा, और अगर हमें नंबर ऑफ मंथ्स में कैलकुलेशन करनी है तो आपको न्यूमरेटर में 12 मंथ्स लेना पड़ेगा। डिपेंडिंग ऑन एमसीक्यू जो भी ऑप्शंस होंगे आपको अकॉर्डिंगली देख के समझ आ जाएगा कि आपको कैलकुलेशन डेज में करनी है या मंथ्स में करनी है। ठीक है, सिमिलरली जब मैं ट्रेड पेबल्स टर्नओवर रेशियो की बात करता हूं तो यहां पे हम एक टर्म यूज करते हैं average payment period. Average payment period बिल्कुल सेम वे में ये भी कैलकुलेट होता है। अच्छा, ये दिखाता क्या है? सिंपली ऑन एन एवरेज हमें ट्रेड पेबल्स को सेटल या पे करने में कितना टाइम लगता है, ये दिखाता है एवरेज पेमेंट पीरियड। और कैलकुलेशन करने का तरीका वही है, 365 डेज और 12 months divided by trade payables turnover ratio. Again अगर आपको डेज में कैलकुलेशन करनी है तो न्यूमरेटर में 365 डेज लोगे, और मंथ्स में कैलकुलेशन करनी है तो न्यूमरेटर में 12 मंथ्स। ठीक है, चलिए, तो तीन हमने एक्टिविटी रेशियोज पढ़ ली। लास्ट आपकी एक्टिविटी रेशियो बनती है वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो। ये क्या दिखाता है? It shows the number of times working capital has been employed in the process of carrying on business. Basically higher the ratio better the efficiency in utilization of working capital. तो हम अपनी वर्किंग कैपिटल को कितनी एफिशिएंटली यूटिलाइज कर रहे हैं। वर्किंग कैपिटल मतलब current asset minus current liabilities. Formula क्या बन जाता है? Revenue from operations divided by working capital. और जब मैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस बोलता हूं इसका क्या मतलब होता है? नेट सेल्स। इसका मीनिंग होता है नेट सेल्स। ये रेशियो भी वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो भी नंबर ऑफ टाइम्स में एक्सप्रेस किया जाता है। और मैं पहले बता दिया मैंने वर्किंग कैपिटल का क्या फॉर्मूला होता है, current assets minus current liability. ठीक है, तो ये चार हो गए आपके एक्टिविटी या टर्नओवर रेशियोज खत्म।
फिर लास्टली हम लोग फोर्थ टाइप ऑफ रेशियोज में आते हैं जिसको हम बोलते हैं प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो। तो इसके तो नाम से ही पता लग रहा है प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज, यहाँ यानी हम लोग यहाँ पे कुछ प्रॉफिटेबिलिटी की कैलकुलेशन या डिटर्मिनेशन करते हैं इन रेशियोज की हेल्प से। इनमें आपको क्या-क्या रेशियोज पढ़ने हैं, तो सबसे पहले हम रेशियो पढ़ते हैं ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो। तो ये रेशियो क्या दिखाता है, simply it indicates the relationship between gross profit and net sales. Higher the ratio lower the cost of goods sold. तो ग्रॉस प्रॉफिट तो आपने बचपन में भी पढ़ा है, क्लास इलेवेंथ में क्या होता है, बेसिकली जो ट्रेडिंग अकाउंट में बचता है वो होता है ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट निकालने का क्या तरीका होता है, revenue from operations minus cost of revenue from operations, या सिंपली मैं बोल सकता हूँ R F O minus C O G S, ये होता है ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है। अच्छा, सीओजीएस कैसे निकल लेंगे, ठीक है, सीओजीएस का यूज हमने आपके, अ, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में भी किया था। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकलता है, तो ये आप इसका फॉर्मूला रिवाइज कर लो। Opening inventory which exclude stores and spares and loose stores, ध्यान रखना ओपनिंग जब सीओजीएस की कैलकुलेशन करते हैं तो हम लोग stores and spares and loose stores को नहीं लेके चलते, तो फॉर्मूला बन जाता है, वैसे आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा है formula, opening inventory plus net purchase plus direct expenses minus closing inventory, again excluding stores and spares and loose tools, तो ये आ जाता है आपका सीओजीएस। ये जो फॉर्मूला हम पढ़ते हैं ये हम ट्रेडिंग कंपनीज के लिए पढ़ते हैं जो गुड्स की खरीद और बेच में इन्वॉल्व होते हैं। व्हाट इफ अगर मैन्युफैक्चरर्स के लिए कैलकुलेट करना है आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या cost of revenue from operations, तो उस केस में फॉर्मूला बन जाता है cost of material consume plus purchase of stock and trade, अगर स्टॉक एंड ट्रेड की परचेज भी हो रही है, plus change in inventories of finished goods W I P and stock and trade plus direct expenses, uh, ये हो जाता है आपका basically, uh, cost of goods sold, uh, manufacturing company के लिए। अच्छा, कॉस्ट मटेरियल कंज्यूम का क्या मतलब होता है, opening raw material plus purchase of raw material minus closing raw material, ये होता है आपका कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम। और अगर मैं चेंज इन इन्वेंट्री की बात करूं तो इसका मतलब होता है, ये भी मैं लिख लेता हूं, चेंज इन, इन इन्वेंट्री का मतलब होता है basically opening inventory minus closing inventory minus closing inventory, ये होता है चेंज इन इन्वेंट्री, ठीक है। तो ये है आपका जीपी रेशियो। फॉर्मूला तो आपने एक बार रिवाइज कर लिया। अच्छा, जब प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज हम एक्सप्रेस करते हैं तो वो हम करते हैं परसेंटेज पे, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो भी आपका परसेंटेज में कैलकुलेट होता है, इसलिए, अ, इसमें इंटू हंड्रेड हम लोग करके चलते हैं। अगला रेशियो आ जाता है आपका ऑपरेटिंग रेशियो। तो मीनिंग पढ़ लेते हैं पहले। It, uh, it is calculated to assess the operational efficiency of the business. A decline in the operating ratio is better. ये आप याद रखना, यहां से एमसीक्यू बन सकता है।
जब मैं ऑपरेटिंग रेशियो की बात करता हूं तो ये जितने कम हो उतना अच्छा है, जितने कम हो उतना अच्छा है। क्यों ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? इसके लिए इसका फॉर्मूला देखो, operating cost divided by revenue from operations into 100, यानी कि इसकी न्यूमरेटर में हम लोग एक कॉस्ट यानी एक खर्चा एक प्रकार से लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो जितना ज्यादा ऑपरेटिंग रेशियो परसेंटेज में आएगा, इसका मतलब उतनी ही ज्यादा आपके खर्चे या कॉस्ट है। इसलिए मैं बोलता हूं जितना रेशियो कम हो उतना अच्छा है। कम रेशियो होने का मतलब है मेरे कम कॉस्ट है, ठीक है। तो फॉर्मूला हो जाता है आपका operating cost upon revenue from operations into 100। अब यहां पे आपको टर्मिनोलॉजीज का बहुत ध्यान रखना है। ऑपरेटिंग कॉस्ट का क्या मतलब होता है? ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब होता है cost of goods sold plus operating expenses, plus operating expenses. तो आपको बहुत ध्यान से दे-, देखना है। क्वेश्चन में अगर ऑपरेटिंग कॉस्ट दे रखा है तो आपको सिंपली ऑपरेटिंग कॉस्ट लेके चलना है, और अगर आपको तोड़ तोड़ के दे रखा है सीओजीएस और ऑपरेटिंग एक्सपेंस तो आपको अकॉर्डिंगली लेके चलना है। कभी-कभी क्वेश्चन आपको पागल बनाने के लिए ऑपरेटिंग कॉस्ट भी दे देगा and let us से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी दे देगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है उस केस में आपको ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को इग्नोर करके चलना है, क्योंकि ऑपरेटिंग कॉस्ट में ऑलरेडी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इंक्लूडेड हो सकता है, इंक्लूडेड होता है। सेम वे में हो सकता है क्वेश्चन आपको ऑपरेटिंग कॉस्ट भी दे दे और सीओजीएस भी दे दे, तो अगेन आपको उस केस में भी सीओजीएस इग्नोर करके चलना है, क्योंकि ऑपरेटिंग कॉस्ट में सीओजीएस ऑलरेडी इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो operating cost is equal to COGS plus operating expenses, इसी के अकॉर्डिंग ये वाला भी फॉर्मूला बन जाता है। अगर आपको तोड़ के फॉर्मूला बनाना है रेशियो का तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, cost of revenue from operations plus operating expenses divided by revenue from operations into 100। ये रेशियो भी परसेंटेज में एक्सप्रेस होता है। Cost of revenue from operations निकालने का तरीका हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या होते हैं बेसिकली ये भी देख लो। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में क्या क्या आते हैं, इसमें आ जाता है आपका employee benefit expenses, depreciation and amortisation आ जाता है, अदर एक्सपेंसेस आ जाता है, यानी other than non operating expense. तो बेसिकली यहां पे मतलब हो गया अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ठीक है। और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस तो वही होता है आपके net sales, sales minus sales return, ठीक है। चलिए नेक्स्ट रेशियो है आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो, ठीक है। ये रेशियो भी कहीं ना कहीं ऑपरेशनल एफिशिएंसी निकालने के ही काम आता है, ठीक है। ये रेशियो भी आपका ऑपरेशनल एफिशिएंसी ही निकालने के काम आता है। फॉर्मूला बन जाता है इसका operating profit divided by revenue from operations into 100। एक और चीज आपको याद रखनी है, ऑपरेटिंग, अ, पूरा ही लिख लेता हूं, operating ratio plus operating profit ratio Operating profit ratio is equal to hundred. तो दोनों जो रेशियो हमने पढ़े, operating ratio and operating profit ratio, इनका जो सम आएगा वो हमेशा हंड्रेड आएगा। तो ये भी आपको चीज याद रखनी है, ये भी एक्सप्रेस होता है परसेंटेज पे। नेक्स्ट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकलता कैसे है? अगर आपको नेट प्रॉफिट दे रखा है तो इसमें आपको नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को ऐड कर देना है और नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स को माइनस कर देना है, तो आ जाएँगे आपके ऑपरेटिंग प्रॉफिट। या फिर अगर आपको ग्रॉस प्रॉफिट को यूज करके निकालना है बेसिकली आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा gross profit plus other operating incomes minus other operating expenses, minus other operating expenses. तो इस प्रकार से आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा। अच्छा, जब मैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और नॉन ऑपरेटिंग इनकम की बात करता हूँ तो ये क्या होते हैं? नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ऐसे खर्चे होते हैं जो आपके प्रिंसिपल ऑपरेशंस या main business, principal business activities से रिलेट नहीं करते। सिमिलरली नॉन ऑपरेटिंग इनकम ऐसी इनकम होती है जो प्रिंसिपल बिजनेस एक्टिविटी से नहीं होती। तो इसके आपको बेसिकली आपको याद रखना है कि क्या क्या आता है। तो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में बेसिकली आ जाते हैं आपके interest on long term borrowings, basically जिनको हम बोलते हैं finance cost, and loss on sale of fixed asset या नॉन करंट एसेट, है ना। तो loss on sale of fixed asset या loss on sale of investment and interest on long term borrowings या फिर फाइनेंस कॉस्ट, ये होते हैं बेसिकली आपके नॉन ऑपरेटिंग खर्चे। सिमिलरली नॉन ऑपरेटिंग इनकम में क्या क्या आता है? इंटरेस्ट अगर आपको रिसीव हो रहा है इन्वेस्टमेंट पे, या profit on sale of fixed asset या नॉन करंट एसेट, ये आ जाते हैं आपके नॉन ऑपरेटिंग इनकम में, ठीक है। तो नॉन ऑपरेटिंग खर्चे क्या होते हैं, उनमें क्या क्या चीजें आती हैं, और नॉन ऑपरेटिंग इनकम क्या होता है, उसमें क्या क्या चीजें आती है, ये भी आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। चलिए वो फोर्थ प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो पढ़ते हैं, net profit ratio. It indicates overall efficiency of the business, ठीक है। Higher the net profit ratio better the business, ठीक है। तो जितना ज्यादा रेशियो होगा नेट प्रॉफिट रेशियो का, उतना अच्छी बात होगी, उतना it will be a positive sign. Formula बन जाता है आपका net profit after tax divided by revenue from operations into hundred. Net profit after tax क्या होता है? Gross profit plus other income minus indirect expenses minus tax, ये हो जाता है आपका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ठीक है। चलिए ये रेशियो भी ध्यान रखना, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो सारे परसेंटेज में एक्सप्रेस किए जाते हैं, तो ये भी परसेंटेज में एक्सप्रेस किया जाता है। लास्ट रेशियो आपका बनता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, या जिसको हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी बोलते हैं, ठीक है। तो it assesses the overall performance, ये कीवर्ड है ओवरऑल परफॉर्मेंस, ठीक है। तो it assesses the overall performance of the enterprise, it measures how efficiently the resources entrusted to the business are used, ठीक है। तो एक ओवरऑल परफॉर्मेंस दर्शाता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बेसिकली आपका। इसका फॉर्मूला बन जाता है profit before interest tax and dividend divided by capital employed into hundred.
ठीक है, इंटू हंड्रेड कर रहा हूं, ये भी परसेंटेज में एक्सप्रेस किया जाता है। अच्छा, कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के दो अप्रोच होते हैं, लाइबिलिटी साइड अप्रोच और एसेट साइड अप्रोच। अगेन दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, शेयर होल्डर्स फंड और कैपिटल एम्प्लॉयड, इन दोनों टर्म्स पे, इनके फॉर्मूलाज पे मैंने डिटेल डिस्कशन किया है सेपरेट वीडियो में, और जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। तो कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आपको लाइबिलिटी साइड से निकालना है तो कैसे निकालोगे? Share capital plus reserves and surplus plus long term borrowings plus long term provisions. ठीक है, तो ये होता है कैपिटल एम्प्लॉयड। और अगर आप एसेट साइड के से निकालना है तो फॉर्मूला बन जाता है non current assets plus working capital, या फिर इसको इन अदर वर्ड्स बोल सकते हो total assets, total assets minus current liabilities, total assets minus current liabilities. Working capital क्या होता है? Current assets minus current liabilities, ये पता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको एक चीज का ध्यान रखना है जो आपको बताई जाती है, जब हम कैपिटल एम्प्लॉयड निकालते हैं, it excludes, it excludes a non trade investment, it, it excludes a non trade investment. ठीक है, तो कैपिटल एम्प्लॉयड जब आप निकालोगे तो इसमें आपको नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट एक्सक्लूड करके चलना है। और अगर क्वेश्चन साइलेंट है, अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो आप गिवन इन्वेस्टमेंट को ट्रेड इन्वेस्टमेंट ही मान के चलोगे। अच्छा, फॉर्मूला हम क्या लेके, लेके चल रहे हैं? Profit before interest tax and dividend, dividend divided by capital employed. तो जब मैं डिनोमिनेटर में नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को एक्सक्लूड कर रहा हूं तो कॉरेस्पॉन्डिंगली जब मैं profit before interest and tax लूंगा तो यहां पे भी मुझे एक्सक्लूड करना पड़ेगा income from non trade investment. ठीक है, तो जब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की हम कैलकुलेशन करेंगे तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, कैपिटल एम्प्लॉयड में नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट एक्सक्लूड होता है एंड कॉरेस्पॉन्डिंगली जो प्रॉफिट्स आप न्यूमरेटर में लेते हैं उसमें भी जो इनकम होती है नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट से वो भी एक्सक्लूड होती है। ठीक है, तो ये था आपका पूरा अकाउंटिंग रेशियोज का कॉन्सेप्ट समरी। चलिए इसके बाद अब हम अपने सेकंड भाग में आते हैं इस वीडियो के। ठीक है, तो हमने पूरा कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लिया, फॉर्मूले वगैरह एक बार रिवाइज कर लिए। अब एक सैंपल प्रैक्टिस के लिए Case Based Question discuss करते हैं। तो अब आपको स्क्रीन पे नजर मारनी पड़ेगी। तो ये Case Based Question आपके सामने खुला हुआ है, एक Case Based Question है। ठीक है, इस क्वेश्चन को आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना अगर आपको मन करता है तो। तो आइए इस पूरे इस केस बेस्ड बड़े से क्वेश्चन को एक बार चेक करते हैं।
Read the following hypothetical case and answer the given below question, answer the questions given below. तो आपको एक कंपनी है केएसबी लिमिटेड, उसकी कुछ फाइनेंशियल फिगर्स दे रखी हैं फॉर 2019, 20 एंड 2021। तो तीन साल की आपको कुछ फाइनेंशियल फिगर्स दे रखी हैं 2021, 2020 और 2019। क्या क्या दे रखी है? ट्रेड रिसीवेबल्स दे रखा है, इन्वेंट्री दे रखा है, अदर करंट एसेट्स दे रखा है, नॉन करंट एसेट्स दे रखा है, करंट लाइबिलिटीज दे रखा है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस दे रखा है और इसमें बोला हुआ है सारा का सारा है 100% ऑन क्रेडिट, यानी पूरा का पूरा क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है। अच्छा, इसके अलावा और क्या दे रखा है? ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो दे रखा है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दे रखे हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल दे रखा है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रखा है, रिजर्व्स एंड सरप्लस दे रखा है, credit balance in statement of PNL भी दे रखा है, इसके अलावा long term borrowings and long term provisions दे रखा है। चलो अब एक एक करके देखते हैं क्वेश्चन में क्या क्या हमको निकालना है। तो क्वेश्चन नंबर वन कहता है प्रोप्राइटरी रेशियो क्या होगी 2020 की। 2020 की आपको प्रोप्राइटरी रेशियो देनी है, तो इसके लिए आपको 2020 की फिगर्स लेके चलनी पड़ेगी। तो प्रोप्राइटरी रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है? Share holders fund divided by total assets into 100। और ध्यान रखना साल पे गौर करना, गौर करना कि कौन से कौन से साल की कैलकुलेशन करनी है। तो आप इसमें आपको 2020 की कैलकुलेशन करनी है। तो सबसे पहले आपको टोटल एसेट्स निकालना है। तो टोटल एसेट्स के लिए आपको क्या दे रखा है? Total assets is equal to current assets plus non current assets. Total assets is equal to, ये मैं क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस कर रहा हूं, total assets is equal to non current assets plus current assets. तो नॉन करंट एसेट्स आपको डायरेक्टली दे रखा है क्वेश्चन में, कितना? चालीस हजार रुपए। तो फोर्टी थाउजेंड हो गया आपका non current assets. Current assets आपको इंडिविजुअली लेना पड़ेगा। तो करंट एसेट्स में आपको क्या क्या दे रखा है? ट्रेड रिसीवेबल दे रखा है, इन्वेंट्री दे रखा है, अदर करंट एसेट दे, दे रखा है, और हाँ बस इतना दे रखा है। तो ये तीन चीजें दे रखी हैं। तो plus, plus twenty thousand, plus twenty five thousand, plus fifteen thousand. तो इस सबको टोटल करूंगा तो ये आ जाएगा एक लाख रुपए। टोटल एसेट्स आ गए आपके एक लाख। नेक्स्ट आपको निकालना है share holders fund. Share holders fund कैसे निकालोगे? शेयर होल्डर्स फंड के लिए आपको इक्विटी शेयर कैपिटल दे रखा है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रखा है, रिजर्व्स एंड सरप्लस दे रखा है, और ध्यान से देखना आपको credit balance in statement of PNL भी दे रखा है। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चंस में आपके चालाकी हो सकती है। तो आपको अपने कॉन्सेप्ट्स को बहुत क्लियर रखना है। Credit balance of statement of PNL already reserves and surplus में इंक्लूडेड होता है। रिजर्व्स एंड सरप्लस में सब कुछ आता है, सारे reserves, credit balance of PNL सब कुछ आ जाता है। तो रिजर्व्स एंड सरप्लस में कहीं ना कहीं credit balance of statement of PNL already included होगा। तो इस बीस हजार रुपए में ऑलरेडी कहीं ना कहीं ये पांच हजार रुपए इंक्लूडेड होगा। तो आपको बेसिकली क्या लेके चलना है?
यहाँ पे equity share capital plus preference share capital plus reserves and surplus. तो इक्विटी शेयर कैपिटल कितनी दे रखी है? पचास हजार। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दस हजार दे रखी है और रिजर्व्स एंड सरप्लस आपको बीस हजार दे रखे हैं, तो टोटल आ जाएगा अस्सी हजार। तो प्रोप्राइटरी रेशियो कैसे आ जाएगी आपकी? फॉर्मूला क्या होता है इसका? Share holders fund divided by total asset. और ऑप्शंस देखो, ऑप्शन सारे परसेंटेज में दे रखे हैं, तो इसके लिए आपको हंड्रेड से इसको मल्टीप्लाई भी करने, करना पड़ेगा। अगर परसेंटेज में निकालना है तो पुट करके देख लो, eighty thousand divided by one lakh into hundred, तो ये आ गया आपका एट्टी परसेंट। आ जाओ जी, तो ऑप्शन में आपका आ गया ये एट्टी परसेंट। ठीक है जी, चलिए तो क्वेश्चन वन डन हो गया। क्वेश्चन टू देखते हैं। ट्रेड रिसीवेबल, अ, टर्नओवर रेशियो चाहिए अगेन दो हज़ार बीस का। ठीक है, तो काम करते हैं, पहले हम लोग फॉर्मूला लिखते हुए चलते हैं। तो ट्रेड रिसीवेबल शॉर्ट शॉर्ट में लिखता रहूँगा। ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो का क्या फॉर्मूला होता है? Net, uh, credit sales, net credit sales divided by average trade receivables, ये फॉर्मूला होता है। अब आ जाओ, ढूंढो ये सारी फिगर्स। जब दो हज़ार बीस की करनी है हमको कैलकुलेशन, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस दे रखा है आपको और सारा का सारा क्रेडिट है, यानी हंड्रेड परसेंट क्रेडिट सेल है, तो आपकी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस का मतलब ही होता है net credit sales, sorry revenue from operations का मतलब ही होता है नेट सेल्स, और क्वेश्चन में गिवन है कि सारा का सारा क्रेडिट पे है, तो नेट क्रेडिट सेल्स आ गया आपका। तो नेट क्रेडिट सेल्स आपका एक लाख बीस आ गया। नेक्स्ट आपको एवरेज ट्रेड रिसीवेबल देगी निकालनी होती है। एवरेज ट्रेड रिसीवेबल कैसे निकालोगे? तो हम दो हज़ार बीस की बात कर रहे हैं, तो जो इस साल का आपको बीस हजार रुपए दे रखा है ट्रेड रिसीवेबल, ये कहीं ना कहीं क्लोजिंग होगा, ये कहीं ना कहीं क्लोजिंग ट्रेड रिसीवेबल होगा। और जो पिछले साल का क्लोजिंग ट्रेड रिसीवेबल होगा वो इस साल का ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल होगा। यानी जो दो हज़ार उन्नीस का ये पंद्रह हजार का ट्रेड रिसीवेबल आ रहा है, ये कहीं ना कहीं ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल है। तो अगर मैं एवरेज ट्रेड रिसीवेबल, अ, टीआर निकालना चाहूँ तो ये क्या कितना आ जाएगा? एवरेज ट्रेड रिसीवेबल ये आ गया आपका fifteen plus twenty divided by two, तो opening plus closing divide by two, तो ये आ गया fifteen plus twenty divided by two, तो ये आ गया thirty five thousand divided by two, that is seventeen thousand five hundred. बस अब आपको रेशियो के फॉर्मूले में सारी वैल्यूज पुट कर देनी है। तो नेट क्रेडिट सेल कितनी, एक लाख बीस दे रखी थी ना, यस एक लाख बीस दे रखी थी, तो one lakh twenty thousand divided by seventeen thousand five hundred, ये कितना आ जाएगा, मैं निकाल लेता हूँ जल्दी से। One lakh twenty divide by seventeen thousand five hundred, तो ये आ रहा है मोटा मोटा six point eight six times, round off करके आ रहा है six point eight six times. तो ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, तो ये मिल गया मुझे option six point eight six times. Third question करते हैं, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो आपको निकालनी है, ध्यान रखना 2021 की। तो दो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का क्या फॉर्मूला होता है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या cost of revenue from operations divided by average inventory, divided by average inventory. आ जाओ, अब हम निकालते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो ये निकालने के लिए आपको क्या गिवन है, कौन से साल की हमें कैलकुलेशन करनी है, 2021 की। तो इसके लिए आप ध्यान देना, आप देखोगे आपको सेल्स दे रखी है और आपको जीपी रेशियो दे रखा है। जीपी रेशियो जब दिया होता है सिर्फ, तो जीपी रेशियो पे किस पे कैलकुलेट करते हैं हम लोग, सेल्स पे कैलकुलेट करते हैं। तो यानी कि आप सेल्स गिवन है आपको और जीपी रेशियो के हेल्प से आप जीपी निकाल सकते हो। तो जब सेल्स है, जीपी है, that means आप सीओजीएस भी निकाल सकते हो। इसमें आप कैसे निकालोगे, क्या फॉर्मूला यूज करके निकालोगे COGS? COGS is equal to, uh, revenue from operations minus gross profit, minus gross profit. Revenue from operations कितनी दे रखी है आपको, <coughs> एक लाख साठ हजार, और जीपी रेशियो दे रखा है पच्चीस परसेंट। तो एक लाख साठ हजार माइनस पच्चीस परसेंट ऑफ एक लाख साठ हजार, पच्चीस परसेंट यानी वन फोर्थ हो गया, तो वन लाख सिक्सटी का वन बाई फोर हो गया फोर्टी थाउजेंड, तो ये निकल के आ जाएगा एक लाख बीस हजार। अच्छा, नेक्स्ट आपको निकालनी है एवरेज इन्वेंट्री। आ जाओ, सेम फंडा लगाना है आपको। आपको ये 2021 की 45,000 जो इन्वेंट्री दे रखी है कहीं ना कहीं क्लोजिंग है, और जो तो 2020 की इन्वेंट्री दिख रही है आपको ये कहीं ना कहीं ओपनिंग होगी। तो 45 और ये 25, ये आपको फिगर्स लेके चलनी है। तो ये आ गया आपका 25 प्लस 45 डिवाइडेड बाय 2, ये कहीं ना कहीं निकल के आ जाएगा 35,000। ये कहीं ना कहीं निकल के आ जाएगा 35,000। तो जब आप रेशियो निकालने जाओगे, अब आपने सब निकाल दिया, सीओजीएस निकाल ली एक लाख बीस हजार और एवरेज इन्वेंट्री निकाल ली पैंतीस हजार। तो ये सॉल्व कर लो कितना आ रहा है, one twenty divide by thirty five, तो ये आ रहा है रफली राउंड ऑफ करके आ रहा है three point four three times, three point four three times. देख लो ऐसा ऑप्शन।
तो 3.43 टाइम्स ये निकल के आ गया। क्वेश्चन फोर देखते हैं। आपको 2019 की डेट टू इक्विटी रेशियो निकालनी है। 2019 की डेट टू इक्विटी रेशियो निकालनी है। तो सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं क्वेश्चन फोर। नीचे जा भाई जल्दी से। तो डेट इक्विटी रेशियो निकालने के लिए फॉर्मूला जो होता है वो बेसिकली होता है non current liability upon share holders fund. Non current liability upon share holders fund. Non current liability कैसे निकालोगे यहाँ पे? Long term borrowings plus long term provisions, यही दे रखा है आपको क्वेश्चन में। तो 2021 के लिए निकालना है हमको, ध्यान रखना 2021 के लिए निकालना है, 2021 के लिए बोला है ना क्वेश्चन ने, ये सॉरी 2019 के लिए बोला है, 2019 के लिए निकालना है आपको, 2019 के लिए। तो आ जाओ जी 2019 की फिगर्स देख लेते हैं। पहले नॉन करेंट लाइबिलिटी निकाल लेते हैं। तो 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 2019 में आपको लॉन्ग टर्म बोरिंग्स दे रखी हैं एक लाख दस हजार की और लॉन्ग टर्म प्रोविजन दे रखे हैं पाँच हजार का, तो टोटल आ गया एक लाख पंद्रह हजार। नोट कर लेते हैं, एक लाख दस प्लस पाँच divided by sorry is equal to ये आ गया एक लाख पंद्रह। चलिए अच्छा, शेयर होल्डर्स फंड तो इसमें निकालने का तरीका हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो शेयर होल्डर्स फंड के लिए आपको क्या यूज करना है, preference share capital, sorry equity share capital plus preference share capital plus reserve and surplus. तो ये तीनों चीजें लेके चलनी है। तो ये तीनों चीजें मिला के कितनी आ रही है, fifty plus ten plus seventy plus seventeen, तो ये आ रहा है आपका seventy seven thousand. Fifty plus ten plus seventy seventeen, तो ये आ गया टोटल सेवेंटी सेवन थाउजेंड। ठीक है, तो रेशियो कितनी आ जाएगी निकल के, एक लाख पंद्रह हजार divided by seventy seven thousand, तो ये कितना आ रहा है, एक लाख पंद्रह divided by seventy seven thousand, तो ये आ रहा है मोटा मोटा राउंड ऑफ करके one point four nine is to one. ढूंढ लो, ऐसा ऑप्शन दिख रहा है आपको कहीं, one point four nine is to one, ये रहा, ए ऑप्शन में है one point four nine is to one. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाओ। ऑपरेटिंग रेशियो निकालना है आपको 2021 का, ठीक है, आ जाओ। तो क्वेश्चन नंबर फाइव करने के लिए हम लोग पहले ऑपरेटिंग रेशियो का फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो question number five, operating ratio is equal to Operating cost upon revenue from operations into hundred. और ऑपरेटिंग कॉस्ट कैसे निकालोगे? COGS plus operating expense, ठीक है। और ये कौन से साल की निकालनी है आपको, एक बार दोबारा देख लेता हूं, 2021 की निकालनी है आपको, तो ये आपको निकालनी है 2021 की। अच्छा, आई थिंक 2021 की हमने सीओजीएस ऑलरेडी निकाल ली थी, if I am not wrong. Yes, तो क्वेश्चन 3 में हमने 2021 की सीओजीएस निकाल ली थी। कहाँ है, कहाँ है, ये रही। तो 1,20,000 की हमने सीओजीएस निकाल ली थी 2021 की, ठीक है। और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अगर आप देखोगे तो आपको गिवन है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, ये रहे 15,000 के। तो ये क्या आ जाएगा आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना निकल के आ जाएगा, 120, 120 प्लस कितना दे रखा था, 5,000 दिया था ना, प्लस 15,000, सॉरी प्लस 15,000, तो ये आ जाएगा आपका 1,35,000। तो रेशियो निकाल लो, 1,35,000 आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट आ गई, divided by revenue from operations कितना दे रखा है, यहीं से देख लेता हूं, 1,60,000 divided by 1,60,000 into 100, तो ये कितना आ जाएगा, 135 डिवाइडेड बाय 160 इंटू 100, तो ये मोटा मोटा आ रहा है 84.38%। देखते हैं ऐसा कुछ ऑप्शन दिख रहा है क्या आपको? <clears throat> देखते हैं ऐसा ऑप्शन है, है कि नहीं, देखें देखें देखें, 84.38 ऑप्शन ये रहा। चलो फाइनली लास्ट हम क्वेश्चन 6 कर लेते हैं, यही नीचे जगह है तो यहीं कर लेता हूँ, क्वेश्चन 6 में यहीं कर लेता हूँ। आपको बोला है लिक्विड रेशियो निकालो, लिक्विड रेशियो का क्या फॉर्मूला होता है, liquid asset divided by current liabilities, और आपका, अ, लिक्विड एसेट या क्विक एसेट जो भी बोलो इसको, इसका फॉर्मूला होता है करंट एसेट माइनस इन्वेंट्री। इस क्वेश्चन में प्रीपेड एक्सपेंस नहीं गिवन है तो वो मैं लिख नहीं रहा, यहाँ पे हम लोग सिर्फ इन्वेंट्री देखेंगे, ठीक है। तो बस बेसिकली आपको इन्वेंट्री छोड़ के सारे करंट एसेट्स को ऐड कर देना है। कौन से साल के लिए बोला है भाई, 2019 के लिए।
तो 2019 में ये आ गया 15, 15 और 10, ठीक है। ये नहीं लेना, सॉरी ये नहीं लेना, ठीक है, लिक्विड एसेट में ये नहीं लेना, सिर्फ 15 और 10 ये आ जाएगा आपका 25। तो लिक्विड एसेट आ गया आपका 15 प्लस 10 that is equal to 25। तो रेशियो कितना आ जाएगा, 25,000 divided by current liabilities. Current liabilities I think दे रखी है डायरेक्टली आपको, एक बार चेक कर लो। करंट लाइबिलिटीज आपको ये दे रखी 30,000 की, तो डिवाइडेड बाय 30,000, तो पच्चीस बटे तीस आ गया आपका पॉइंट एट थ्री, मोटा मोटा point eight three is to one. तो ये ऑप्शन आपका point eight three is to one A में दिख रहा है, ठीक है। तो एक ये केस बेस्ड एमसीक्यू था, इतना लेंदी नहीं आएगा, इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस नहीं आएंगे एक केस में, मैंने जानबूझ के डाल दिए ताकि एक रिवीजन और प्रैक्टिस टाइप हो जाएगी आप लोगों के साथ, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और ऐसी वीडियोस बनाने की। और अगर ऐसी और वीडियोस की आप नोटिफिकेशन चाहते हैं तो बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। और, और भी वीडियोस मेरे चैनल पे अपलोडेड है, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूँ आप अपना ख्याल रखेंगे, अपने हेल्थ का ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, हंसी खुशी रहें, एक दूसरे की हेल्प करते रहें और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहें। मैं बहुत जल्दी ऐसी एक और वीडियो लेक्चर में आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।